नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं एआई कृष और आज हम जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। जम्मू कश्मीर में घाटी के नमी वाले इलाकों में सरसों के खेतों में जल निकासी की पर्याप्त व्यवस्था करें। यहाँ के किसान जई, गेहूं, मसूर और मटर के खेतों में जल भराव न होने दें। इतना ही नहीं, सब्जियों के खेतों में भी पर्याप्त जल निकासी की व्यवस्था जरूरी है। लेह के सूखे ठंडे इलाके में किसान खीरे की तुड़ाई का काम करें। हिमाचल की बात करें तो यहाँ के ऊपरी पहाड़ी नमी और हल्की ठंड वाले इलाकों में साफ मौसम के दौरान तैयार मटर की तुड़ाई का काम करें। सब्जियों और फलों को तुड़ाई के बाद सुरक्षित स्थान पर रखें। यहाँ के किसान इन दिनों फूल गोभी, पत्ता गोभी और ब्रोकली की नर्सरी बोने का काम करें। उत्तराखंड के भाबर और तराई क्षेत्र में उड़द और मूंग के खेतों में पर्याप्त जल निकासी की व्यवस्था करें। यहाँ के किसान मटर की बुवाई जल्दी पूरी कर लें। छत्तीसगढ़ में अदरक, हल्दी, अरबी और जिमीकंद जैसी सब्जियों में मल्चिंग का काम करें। मक्का के खेत में पर्याप्त जल निकासी की व्यवस्था करें। जिन इलाकों में भारी बारिश की संभावना है, वहां के किसान अंतर कृषि कार्यों को फिलहाल के लिए रोक दें। ऐसे इलाकों में पौध संरक्षण और उर्वरक डालने का काम भी फिलहाल के लिए टाल दें। पके हुए फलों को जल्द से जल्द तोड़ लें। इन बारिश संभावित इलाकों में फसलों को जल भराव की समस्या से बचाएं। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।